और हम इंद्या के लोग की शुरुवात करेंगे इस वक्त की पचास बड़ी खबरों के साथ यूपी चुनाव से पहले कॉंग्रेस को लगा बड़ा जटका दिगजनेता आर्पेंग सिंग ने कॉंग्रेस से दिया स्तीफा आर्पी एंग सिंग ने कॉंग्रिस से स्तीफा देकर जॉइन की बीजेपी यूपी चुनाव प्रभारी धर्मेंद्र प्रधान ने पाठी में किया स्वागत प्रदेश अध्यक्ष स्वतंद्र देव सिंग भी मौजूद रहे वहीं इस बोके पर आर्पी एंग सिंग ने पियम मोदी सीम योगी की जमकर तारीफ की कहा कि डबल इंजिन की सरकार से यूपी में विकास हो रहा आर्पियंग सिंग ने गहा पियम मोदी ने काफी कम समय में राष्ट्र निर्मान का काम किया यूपी में सीएंग योगी ने कानूं व्यवस्था में सुधार किया आरपिएंग सिंग ने कॉंग्रेस की सोच पर उठाए सवाल कहा कि कॉंग्रेस अब राश्र हित में नहीं है रही कॉंग्रेस की सोच सीम योगी का खिरेश यादर पर हमला कहा जिने पाकिस्तान दुश्मन नहीं लगता जिनना दोस्त लगता है उनकी सीक्षा दिक्षा और दृष्टी क्या है क्या कहा जाए सीम योगी ने कहा करे न धरें तरकस पहने फिरें पूरे विपक्ष का यही हाल निव जिद्या के यलीगर कॉन्ख्लेड में बोले केंदरी मंत्री अरजुन राम मेगवाल कहा पाकिस्तान का समर्थन करने वालों को यूपी की जरता सिखाईगी सबत अरजुन राम बेगवाल ने इंडिया गेज़ पर नेता जी की प्रतिबा के फैसले का किया स्वागत कहा पियम मोदी ने सराहनी फैसला लिया बेगवाल ने का खिलेश का बिजली पेंशन का दावा जूटा खिलेश राज में बिजली नहीं आती थी योगी सरकार ने 24 घंटे बिजली दी केंद्रे मंत्री ने का योगी सरकार ने किसान हित में काम किया पहले यूपी में चीनी मिल बंद थी यूपी सरकार ने चीनी मिलों को फिर से चलवाया यूपिस सरकार में मंत्री ब्रिजेश पाठक ने समाजवादी पाठी पर निशाना साधा का समाजवादी पाठी ने अपराधियों को टेकड़ दिया सिरन पुशकर सिंग धामी हरिद्वार गए जहाँ पूजा अर्चनकर मा गंगा का अशिरवाद लिया हरिद्वार वे बीजेपी के कई प्रत्याशियों ने किया नमांकन, मदनकोशेक, सुरेश राठोर और स्वामी यती स्वरानंद ने किया नमांकन देरादून में कॉंग्रेस के चुनावी थीम सौंग पर पाटी के वरिष्ट नेता जमकर थिर के हरीश रावाद, प्रीतम सिंग, 36 गड़ के सीम रहे मौजूद उत्तराखंड कॉंग्रेस ने चुनावी थीम सौंग और चारधाम चार का मुत्तराखंडी स्वाभिमान कैम्पिन लॉंच किया, बूपेश बगेल ने देरदून में इस कैम्पिन की शुरुवात की दिल्ली के बुक्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल ने कहा, दिल्ली में 100 फीसिदी लोगों को पहली डोस दी गई, 82 फीसिदी लोगों को दूसरी डोस दी गई, लगता है ये पूरे देश और दुनिया में एक रिकॉर्ड है उन्होंने कहा, बूस्टर डोस भी बहुत तेजी से लग रही, हम जल्द ही कोरोना प्रतिबंधों को खटाएंगे, उन्होंने कहा, दिल्ली सरकार के सभी ऑफिस में बाबा साबम बेटकर और शहीद भगत सिंग्की तस्वीर लगाई जाएगी समाजवादी पार्टी ने 169 उमीदवारों के नामों की घोशना की, समाजवादी पार्टी के सुप्रीमों अखिलेश यादव मैनपूरी की करहल से लड़ेंगे चुना केराना से जेल में बंद नाही धसन बनाए गए सफ़ा प्रत्याशी स्वामी प्रसाद के बेटे का नाम समाजवादी पार्टी के लिस्ट में नहीं बंगाल में बीजेपी को लगा एक और जटका अभिनेता बोनी सेन गुपता ने पार्टी छोड़ी बीजेपी बोली नहीं पड़ेगा कोई प्रफाव माराश्ट के वर्धा में भीशन सड़क हादसे में बीजेपी विदाय के बेटे समेट साथ मेडिकल छात्रों की दर्दनाख मौन छात्रों की कार की रफ़तार तेज थी ड्राइवर के नियंतरन कोने की वज़े से हादसा हुआ कार नदी के पुल से अनियंतरित होकर नीचे किरी हादसे पर पीम मोदी ने दुख जताया जान गवाने वालों के फरीजनों के लिए प्रधान मंत्री राहत कोश्ट रे बृतकों को दो दो लाख और घायलों को पचास पचास हजार वो आफ़जा देने का इलाद केद्रे स्वास्ट मंत्री मंसुक मांडविया ने कोरोना को लेकर की राजियों के साथ बैठक कल समय से भेजे कोविट टेस्टिंग और वेक्सिनेशन डेटा मारत में पिछले 24 गंटे में कोरोना के दो लाख 55,874 नए मामले आई सामने में वहीं 2,67,753 लोग ठीक हुए 614 लोगों की कोरोना से मौत देश में अब तक ही 58,88 लाख लोगों का टेस्ट हो चुका वहीं पिछले 24 गंटे के दौरान 16,49,108 लोगों का कोरोना टेस्ट कराया गया देश में अब तक एक्टिव केसों की संख्या लगातार बढ़ी अभी कोरोना के 22,36,842 एक्टिव केस हैं पूर्व भारतिये क्रिकेटर गौतम गंभीर कोरोना पॉजितिव ट्विट कर दी जानकारी संपर्क में आए लोगों से टेस्ट कराने की अपील की परद्र प्रदेश के मुख्य मंत्री शिवरा सिंग चोहान ने गौालियर में एक रेंट बसेरे का लिया जाइजा केंद्रे मंत्री नरेंद्र सिंग तो मर भी मौझूद रहे जैसल मेर में रेल हाथसा मालगाड़ी के पंद्रा डिबे पटरी से उतरे हाथसे की वज़े से कई ट्रेंड के अन्सित हिमाचल प्रदेश के चंबा में लगतार बर्वबारी से जमी बर्व की मोटी चादर यातायात परसर प्रशासन सड़कों से बर्व को हटाने में जुटा हिमाजर प्रदेश की राज़ानी शिमला में जबरदस्त बर्फबारी हर तरफ बिची बर्फ की मोटी परत परेचती के लिए गुल्जार हुआ शिमला 2022 के बजट में टेक्स्टाइल सेक्टर में मेनिफैक्टरिंग को बढ़ावा देने के लिए वित्मंत्री कर सकती है एलान 16,000 करोड रुपए की होगी नई स्की 2026 तक 300 अरब के इलेक्ट्रोनिक मेनिफैक्टरिंग और एक्सपोर्ट का टार्गेट सरकार ने तै किया पांच साल का रोड मैं जर्मनी के हील बर्फ में गोली बारी कई लोग गंभी रूप से घायल पुलिस ने हमलावर को किया ठेर रूस और यूक्रेन में युद्ध का काउंडाउन शुरू अमेरिका ने कीव से अपने दूतावास के स्टाफ को वापस बुलाया ब्रिटन के प्रगान मंत्री बोरिस जॉनसन ने रूसी राश्टपती को दीचे तावनी बोले अगर रूस यूक्रेन पर करता है हमला ये दर्दनाग और खूनी खेल होगा रूस यूक्रेन ताज़ा हालाग पर अमेरिका राश्टपती की नई पहल यूरोपिय यूनियन के नेताओं से बात कर तनाव कम करने पर चर्चा करें वर्ल्ड हेल्थ और्गनाईजेशन का ओमिक्रॉन पर परस्पर विरोधी बयान ओमिक्रॉन से नहीं होगा कोरोना महामारीकान कोरोना को हराने पर धान करें किंडरे कोरोना को लेकर चीन की सकती जारी बीजिंग में 20 लाख लोगों की होगी जान शियान में एक महीने बाद हटा लॉक्टा गर्तंदर दिवस से पहले गोल्डन बॉई नीरा चोपड़ा को बिलेगा वीरता पुरुसकार राश्पती रामनात को विन करेंगे सम्भाने महिला एशिया का फुटबॉल में भारत के सभी मैच रद कोरोना संक्रमन की वज़े से फैसला खिलाडियों ने कहा सब कुछ तबाह हो गया टीम इंजिया की महिला क्रिकेजर स्वृत्ती मंधाना को बड़ी कामियाबी आई सीसी ने महिला क्रिकेजर आप दा इयर पुरुसकार से नबसा पूर्व स्पिनर शेन वॉन ने विराट को लेकर दिया बड़ा बया अंकार टेस्ट कप्तान के पद से स्टीफा देते देख दुख हुआ शादी के बाद काट्वीना कैप ने पहली बार शेयर की बोल्ड तस्वीर यादा कारा ने समंदर के किनारे को बताया बेहत पसंद अक्षे कुमार ने खरीदा नया घर साथ करोड़ सी लाग का फ्लैट अक्षे ने रहने के लिए नहीं बल्की इन्वेस्ट्मेंट परपस के लिए लिया स्कूल की छोटी बच्छी ने अपने माता पिता को समर्पित किया भोजपूरी गीत यूजर्स बरसा रहे प्या सबसे छुपकर तीन डौगी की हो रही थी सीक्रेट मीटिंग पकड़े जाने पर बने एक दूसरे से अंजान बिना मतलब टाइगर से बंगा ले रहा था डौगी चंद सेकिन में बाग ने डौगी को दबोच कर बनाया शिकार